Hello guys, welcome to the new video. So आज है अपना क्विज नंबर थ्री। टू क्विज हम कर चुके हैं ऑलरेडी, क्विज वन, क्विज टू। अगर आपने वो वीडियो चेक नहीं करी है तो जाके डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन पर आपको वो वीडियोस भी आपको मिल जानी है। सो, हम इसमें क्या करने वाले हैं, इन क्विज में हम बेसिक लेवल्स के क्वेश्चंस कवर करते हैं। डे बाय डे हम उनको थोड़ा इंक्रीज करेंगे एंड then हम उसको फिर क्या करेंगे, कोडिंग क्वेश्चंस पर लेके आएंगे। बेसिक लेवल पर इसलिए कर रहे हैं ताकि बच्चों को थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाए। सो, आपको इस क्विज कैसे करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको पूरी क्विज देखनी है, टेन क्वेश्चंस होने वाले हैं। आपको हर एक क्वेश्चन का मेरे आंसर देने से पहले खुद का आंसर सेलेक्ट कर लेना है एंड then जो भी आपका आंसर होगा फिर एंड ऑफ द क्विज आपको वो चेक करना है कि आपका स्कोर कितना हुआ है। मतलब आपने फर्स्ट अटेम्प्ट किया, सेकंड अटेम्प्ट किया एंड then आपने करेक्ट आंसर्स एंड मेरे करेक्ट आंसर आपने सेलेक्ट करने एंड then फिर आपको लास्ट क्वेश्चन तक आपको चेक करना है कि आपका स्कोर कितना हुआ है और मेरा स्कोर में इम्प्रूवमेंट कितना होना चाहिए। मतलब आपका जो स्कोर अगर आप टेन आउट ऑफ टेन आ रहा है देन इट्स गुड। अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर सेवन या सिक्स है, कहाँ पर कौन से टॉपिक में आपको लगता है कि गलती है, कौन से टॉपिक में आपको लगता है कि आपको और इम्प्रूवमेंट करने की जरूरत है, ठीक है। और पूरा java का सीरीज अगर आपको लगता है कि आपको स्टार्टिंग से करना है देन मैंने फिफ्टीन डेज का एक कोर्स वो भी यूट्यूब पर अपलोड किया और फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है उसका, वो भी आप जाके चेक कर सकते हो। फिफ्टीन डेज के अंदर मैंने java के क्वेश्चंस को, को java पूरी स्टार्टिंग से एंड तक बताई हुई है। उसमें आपको कोडिंग क्वेश्चंस भी मिलेंगे और आपका उसमें क्या फ़ायदा होने वाला है, आपके जो भी लॉजिक्स हैं, लॉजिक कैसे बिल्डअप करने हैं वो मैंने उसमें बताया हुआ है। सो, अभी हम जस्ट बेसिक से क्विज कर रहे हैं, उसमें बस आपको चेक कर रहे हैं कि आपको जो बेसिक बेसिक पॉइंट्स होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं या बेसिक मेथड्स होते हैं वो आपको पता है कि नहीं पता है, ठीक है। अगर वो नहीं पता होगा देन मैं नहीं मानता कि आपको आगे की चीज़ों का पता होना कुछ फ़ायदा होने वाला है या आपको पता भी होगा फिर वो। तो आपको पहले बेसिक क्विज हो जानी चाहिए, आप टेन आउट ऑफ टेन स्कोर करो उसके अंदर। देन फिर हम न्यू क्विज जब ऑलमोस्ट जब सेवन एट क्विज हो जानी है देन उसमें हम कोडिंग क्वेश्चंस लेके आएंगे, देन आपसे ही कराने और आपको पूरा टाइम उसमें देना है, ठीक है। फिर आपको उसमें ऑलमोस्ट थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लगने वाली है क्विज में ही, उसमें फाइव कोडिंग क्वेश्चंस होंगे और उन कोडिंग क्वेश्चन का मैं सॉल्यूशन भी करूंगा, बट आपने अपने सॉल्यूशन भी ऐड करने और फिर आपको चेक करना है कि आपका सॉल्यूशन बेस्ट है या आपके सॉल्यूशन में कुछ इंप्रूवमेंट की नीड है। सो, आज का क्विज हम स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है अपना, in Java what is the purpose of string builder. I think ये वाला क्वेश्चन मैंने लास्ट क्विज में कवर किया था। सो, जिसने वो वाली क्विज चेक की होगी तो उसने तो एकदम करेक्ट जल्दी से करेक्ट आंसर सेलेक्ट कर दिया होगा, बट आई थिंक जिसने वो क्विज नहीं चेक करे तो प्लीज जाके वो भी चेक करो, उसमें आपका ही फायदा है, उसमें मेरा कुछ फायदा या नुकसान नहीं होने वाला, बट उसमें आपका फायदा है, आपको बेसिक क्वेश्चंस पता हो जाएंगे। सो स्ट्रिंग बिल्डर का काम क्या होता है, स्ट्रिंग आपने सुनी होगी एंड देन स्ट्रिंग बिल्डर एक अलग चीज़ है। स्ट्रिंग हमारी म्यूटेबल होती है, अनम्यूटेबल, जिसको हम क्या करते हैं चेंज नहीं कर सकते, और स्ट्रिंग बिल्डर हमारा क्या होता है म्यूटेबल होता है, जिसको हम एक बार इनिशियलाइज करने के बाद भी मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं। सो, इसका हमने करेक्ट आंसर क्या होने वाला है, correct answer is D, to represent a mutable sequence of character.
The string builder class in Java is used to represent a mutable sequence of character. Unlike string, it allow to modification in place of without creating an object. String के अंदर हम मॉडिफिकेशंस नहीं कर सकते। अगर हमने एक बार किसी को इनिशियलाइज कर दिया तो हम उसके अंदर मॉडिफिकेशंस नहीं कर सकते, बट स्ट्रिंग बिल्डर के साथ ऐसा कुछ नहीं है, उसके अंदर मॉडिफिकेशंस हम कर सकते हैं। Now the next question is which one of the following statement is true for the try with resources. Try catch आपने किया होगा, ट्राई ब्लॉक्स आपने किया होगा, तो ट्राई रिसोर्सेज के साथ कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ये आपने बताना है। आपके पास फोर ऑप्शन है, जल्दी से आपने इसको सेलेक्ट करना है करेक्ट आंसर एंड then आपने मैच करना है उसका अपने आंसर के साथ। So the correct answer is B, it use to automatically close the resources after they are no longer is needed. So the correct answer is B. Now the third question, which one of the following statement is valid to declare a main method? बहुत बेसिक क्वेश्चन है एंड बहुत ही इंटरव्यूज में पूछा जा सकता है। इस तरीके से नहीं कि आपका मेन मेथड क्या होता है। क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि what is the purpose of public and what is the purpose of static, why we use in these two keywords. ये मैं आपको आई थिंक मैंने उसमें बताया हुआ है, बट मैं आपको खुद से ट्राई करना अपने ये वाला पहला क्वेश्चन कि पब्लिक एंड स्टैटिक क्यों करते हैं मेन मेथड के साथ। बट अगर आपको तभी भी नहीं समझ आए तो आप कमेंट करना, मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर करूंगा कि पब्लिक एंड स्टैटिक क्यों यूज करते हैं। और अगर सब चीज़ मैं बता दूंगा तो आप क्या ट्राई करोगे, फिर आपने खुद से भी अपना एफर्ट यूज करने ताकि आपको भी चीज़ समझ आए। सो, इसका करेक्ट आंसर आई थिंक आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। तो अगर correct answer is A, public static void main, ये हमारा स्टैंडर्ड मेन मेथड का स्टैंडर्ड सिग्नेचर है। Now the fourth question is what does a super keyword. I think ये वाला ऑलरेडी यूज किया हुआ क्वेश्चन है, ये आपने सेलेक्ट आंसर कर लिया होगा। सुपर कीवर्ड का काम क्या होता है? So the super keyword call the super class constructor. ये मैंने लास्ट क्विज में सेलेक्ट क्वेश्चंस किया था, तो जिसने वो वीडियो चेक करी होगी तो उसको तो एकदम से उसने सेलेक्ट आंसर कर दिया होगा। So the question number is five, what write a method to reverse a string. इसमें मैं मेथड सेलेक्ट मेथड लिखना है टू रिवर्स ए स्ट्रिंग। यहाँ पर जस्ट उनका हमने मेथड का नेमिंग कन्वेंशन किया हुआ है, ठीक है। आपने उसके अंदर कोड खुद से ट्राई करना है। अगर आपको लगता है कि कोड अभी नहीं कर पा रहे हो देन आप उसको भी स्किप कर सकते हो, बट इसमें आपने एक करेक्ट मेथड सेलेक्ट करना है कि कौन सा मेथड आप रिवर्स स्ट्रिंग के लिए यूज करने वाले हो। So the correct answer is C, इसमें आप नेमिंग कुछ और भी यूज़ कर सकते हो, बट आप वो नेमिंग यूज़ करोगे जिसमें आपको थोड़ा ईजी रहे जब आप उस मेथड को मल्टीपल टाइम यूज़ करने वाले हो। So the question number is six, write a Java program to factorial. इसमें फैक्टोरियल का हमें प्रोग्राम लिखना है, ठीक है, और इसमें आपको नेमिंग कन्वेंशन ही सिलेक्ट करनी है। ये just basic methods, basic program है जिसको आपने खुद इंप्लीमेंट करने हैं। अभी अगर आपको लगता है कि आपसे ये भी नहीं हो पा रहे हैं, देन हम नेक्स्ट वीडियो में इनको पूरा एक्सप्लेन करके इधर, इधर आपको राइट साइड में पूरा कोड भी एक्सप्लेन करूंगा मैं। अगर आपको लगता है कि यार ये वाले क्वेश्चंस भी हमसे नहीं हो पा रहे हैं तो सो, इसमें आपने एक फैक्टोरियल का प्रोग्राम बनाना है, ठीक है। करेक्ट आंसर होगा हमारा ए। क्यों? इसमें हम वॉइड इसलिए नहीं यूज़ करते क्योंकि हम मेन मेथड को, जो भी हम मेथड्स बनाते हैं या यूज़ करते हैं उसको मल्टीपल टाइम यूज़ करने के लिए बनाते हैं। तो हम फैक्टोरियल का प्रोग्राम बना रहे हैं तो हम उसके अंदर कुछ वैल्यू प्रोवाइड कराएंगे मेथड को, वो हमें रिटर्न करेगा क्या, एक फैक्टोरियल वैल्यू रिटर्न करेगा जो कि हमारी एक इंटीजर होने वाली है। ये वाला तो मेथड हम कभी भी नेम यूज़ नहीं करते एंड डॉट फैक्टोरियल, सो ऐसा तो कभी नेम आपने सुना ही नहीं होगा किसी मेथड का। So the question number is seven, which method used to object, uh, which method is called when an object is garbage collection, collection collected. कौन सा मेथड हम यूज करते हैं जब हमारा ऑब्जेक्ट के पास गार्बेज कलेक्ट हो जाए तो। So the correct answer is C, finalize method हम यूज करते हैं जब ऑब्जेक्ट के पास गार्बेज कलेक्ट हो जाए। Now the question number is eight, break statement. ये भी मैंने लास्ट क्विज में किया था कवर, तो आई थिंक जिसने वो क्विज देखी होगी तो यार ऐसे आपको आंसर एकदम से पता लग जाने हैं, क्योंकि मैं उनके साथ में एक्सप्लेनेशन भी करता हूँ कि ब्रेक स्टेटमेंट कैसे यूज़ करी थी हमने लास्ट में मैंने बताया था, बट फिर भी चलो ये इसमें भी आगे तो मैं इसमें बता देता हूँ ब्रेक स्टेटमेंट हमारी क्या काम करती है। आई थिंक करेक्ट आंसर आपने सेलेक्ट कर लिया होगा, मैं फिर मैं बता देता हूँ। Terminate the loop and transfer the control to the next iteration, इसका करेक्ट आंसर है बी। इसमें क्या होता है, जैसे लाइक ये हमारा लूप है एंड then यहाँ पर ये स्टेटमेंट्स यूज़ की हुई है और इस वाले स्टेटमेंट पे हमने क्या किया हुआ है, ब्रेक किया हुआ है, ठीक है, ब्रेक कीवर्ड को हमने यूज़ किया हुआ है। जब भी हमारा कंट्रोल ब्रेक कीवर्ड पर आएगा इस पर, तब यहाँ से पूरा पूरा ट्रांसफर हो जाएगा कोड कहाँ से, इससे बाहर जो भी इसके बाद स्टेटमेंट होगी वहाँ पर, मतलब वो यहाँ तक तो चलेगा बट इसके बाद की जो ये वाली स्टेटमेंट है इनको रन नहीं करेगा, यहाँ से बाहर निकल जाएगा हमारा कोड। सो ये ब्रेक स्टेटमेंट का हमारा ब्रेक स्टेटमेंट का करेक्ट आंसर होगा हमारा terminated the loop and transfer the control to the next iteration.
Now the next question is 9. इसमें हमें write a program to check a number is prime और नॉट प्राइम। बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। आई होप कि यार आप ये वाले क्वेश्चन तो कर ही लोगे, बट अगर आपको लगता है कि यार ये वाले क्वेश्चन नहीं हो पा रहे, देन हम उनको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन के साथ राइट साइड में वो भी दिखा देंगे। तो इसमें करेक्ट आंसर हमारा होने वाला ए, क्योंकि हमारा नंबर जब हम उसको प्रोवाइड कराएंगे तो वो बताएगा कि बुलियन है या नहीं है, नहीं न, प्राइम, इसमें प्राइम पूछा है ना, तो हमें बताएगा जब भी हम मेथड को, लाइक हमने ये वाला मेथड यूज़ किया हुआ है तो हम इसका एक नंबर प्रोवाइड कराएंगे एंड देन हमें रिटर्न क्या करेगा वो कि वो प्राइम है या नहीं है। Just it will, uh, return value, boolean value, not an value, it will return boolean value that tell us to it is a prime और not prime. So we will use this method. Now the last question, question number 9. So हमारे पास ये क्या एक कोड है और इस कोड को आपने खुद से ट्राई करना है और इसका आंसर सेलेक्ट करना है। तो हमारे पास एक एरे, मैं थोड़ा इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ अभी। हमारे पास एक एरे है, ठीक है, उसमें हमारे पास कुछ वैल्यूज़ है, कुछ वैल्यूज़ हमने इसको इनपुट की हुई है और हम प्रिंट कर रहे हैं एरे की 5 वैल्यू को। तो आई थिंक जिसको एरे की डिटेल्स होगी, जिसको एरे के बारे में पता होगा तो उसने तो करेक्ट आंसर लगा दिया होगा इसका, बट जिसको नहीं पता एरे के बारे में तो वो आई थिंक क्या आंसर लगाने वाला है, वो आंसर लगाने वाला है 5, ये वाला आंसर आई थिंक वो ये वाला आंसर सेलेक्ट करने वाला है। और ये वाला आंसर हमारा कम्प्लीटली रॉन्ग आंसर है। क्यों? क्योंकि हमारी एरे की इंडेक्सिंग आपको पता होगी कहाँ से होती है। एरे की इंडेक्सिंग होती है 0 1 2 3 एंड 4। सो एरे की इंडेक्सिंग कहाँ से 0 से 4 तक है, बट हम उसको वैल्यू कौन सी पूछ रहे हैं, 5, जो हमारी कहाँ पर है, इंडेक्स से बाहर, यहाँ पर कहीं 5 आएगा, इसलिए इसका आंसर क्या आने वाला है, run time error, array index out of bound exception आने वाली है। जिसको इंडेक्सिंग के बारे में नहीं पता, जिसको एरे के बारे में नहीं पता, उसने तो करेक्ट आंसर नहीं दिया होगा, उसने रॉन्ग आंसर सेलेक्ट किया होगा। और जिसको एरे के बारे में पता होगा तो उसने पहली टाइम पर करेक्ट आंसर सेलेक्ट कर दिया होगा। सो, अभी हमने 10 क्वेश्चंस कवर किए हैं, तो अभी आपने चेक करना है कि आपके कितने करेक्ट आंसर्स थे और कितने आपको लगते हैं कि इम्प्रूव करने चाहिए और कौन से टॉपिक में आपको लगता है कि इम्प्रूव करना चाहिए। अभी तक हमने 3 क्विज कर चुके हैं, तो धीरे-धीरे हम क्विज बढ़ा रहे हैं, क्वेश्चंस बढ़ा रहे हैं और आपने उनको ट्राई करना है अपने एंड पर। जब आपको लगेगा कि आपको 10 आउट ऑफ 10 स्कोर आ रहे हैं तो देन आप कमेंट में अपना स्कोर, अ, पोस्ट कर सकते हो या आप उसका नेम लिखकर और अपना पोस्ट भी बना सकते हो, तो मैं उसको पिन कर दूंगा उस कमेंट को। So thank you for watching this video. Have.